हेलो गाईज तो तमारा बदानो आई टी इंस्ट्रक्टर नामनी चैनल मां हार्दीक स्वागत छे जेम आपड़े स्विच गेर ने प्रोटेक्शन मां अत्यार सुधी टोटल चार वीडियो जोई गया छे जेमके एमां एक थी सो नंबर ना एमसी की सुधी आपड़े चर्च इंस्ट्रक्टर नी एक्जाम आवी रही चैनल नौटिफिकेस नावी जुछे के जुलाई कांतो ऑगेस्ट मने लागे चैनल सुधी ऑगेस्ट मां एक्जाम कंड़क्ट था भी जोई है तो आपने ही पासे डौर के ब्या महीना जितलो समय कालो चे तो त्या सुधी मार्व यह फोकस्टे के पहले बदे बदा एंसी क्यू कवर करू अने ना पछी तमने थियरी थोड़ी करनी समझाई से ने आ उपर थी पन एंसी क्यू सौल करावड़ाई तो जे मित्रो एनी पर्टिकुलर तैयारी करता हुए तो आ वीडियो अंतसुदी जो जो श्योरली आमा थी आमसी क्यू एक्जाम मा तमने जो अमड़ से बैठे बैठा विट्थ एमसी क्यू अने एना ओप्शन साथे एवान एवाद चापे ला असे ओके तो आपड़े टाइम ना बगारता वीडियो नी शरुआत करिया ओके तो एमसी की नूमबर वन-0-1 मा एक सौट एक्जामपल आपे लो जे ओके एला फोकस से करवा मूं के आपने में पूछी चे सू अने आपने क्वेस्टन मा आपे लो शू जे नंबर वन एना सू पूछी जे तो नेचरल फ्रिक्वंसी ओफ ऑसीलेशन पूछी जे राइट अने बिजू मसीन का यू आपे लो जे सिंक्रोन हेंदरी कैपेसिटन सा पे लूचे 0.002 माइक्रो फेराडे ओके जो तमने आ क्वेस्टन एले के आए एक्जाम्पल जो एक्जाम माँ पूछा है तो आइटे इंस्टर्टर माँ आनो आएमसी कोई बैठो पूछ तो पहला जवाब याद राखी लिए 29 किलो हड्स परनतु क आपड़े आगलों जाहिए ओके 102 माँ किया है इनना सर्किट ब्रिकर ओइल एज अ क्विंचिंग मिडियम हैस दे एडवांटेज ओफ खाली जे गया नमबर वन क्वेस्टन था है के क्विंचिंग मिडियम इतले सु समझू क्विंचिंग मिडियम इतले याद राखिये के आरक ने ओल अलावा माटे वप्रा दू है एलाके आग आगने ओलावा मणे वप्राइए यहां क्विंचिंग मिडियम तो यह बात करें सर्किट ब्रिकर उल एक क्विंचिंग मिडियम वपराई युश है तु यहां आरी थे पूछाए के एडवांटेज होआए तो दीसे प्रोपर्टी नुबर टू एब्जॉप्शन्स ओफ दे आर्क एनर्जी नंबर थ्रहा हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंद ओके सेम क्वेस्टन खाली एड्वांटेश निजगे डिसएड्वांटेश पूछुछे तुपन जाब मां अलॉप दाबू नंबर वन कही है नीड पिरियोडिकल रिकंडिशनिंग एंड रिप्लेस्मेंट सेकंड वन इनो डिसएडवांटेश सूचे के रिस्क ओफ फ्वर्मेशन ओफ एक्स्प्लोजीव मिक्स्टर विदेर एलेके धड़ा को थावानी संभाव ना होई शखे पॉसिबिलिटी ओफ कॉजिंग फायर हजा उलाव माटेनु काम सेनुछ तो और प्राइमरी फंक्सटनेले उनो मुख्य काम सूचे तो क्विंचिंग अर्क इतलो याद राखे शू ओएल सक्टिट ब्रेकर मा उलनु मुख्य काम सूचे तो क्विंचिंग अर्क माटेग माटेन ज्योद ब्रेकर मां उलनु मुख्या मुख्य ज्योकी तो ये ग्तिली और मुख्य उनलोन ऑप designation स्रुपिय मुख्या यह निचे ट्रीब थे जता हुआ जो यह राइट पम कई कंडिशुन मां तो एज अन इलेक्ट्रिकल एंजिनियर याद राखे शू जे अल्टरनेटिंग करंट है जिरो थी नियो नियो थी 100 एंशी तो यह जे अल्टरनेटिंग करंट जे साइकल मां जिरो ज्यारे जो जिरो पुराव है तरत आर्क इंटरॉप्ट थस है तो अत्यार याद राखे करंट गोज थू जिरो आर्क इंटरॉप्शन इन ओईल सगिट ब्रेकर टेक प्लेस वेन करंट गोज थू जिरो ओके क्वेस्टन नम्बर वन जिरो शिक्समा बात करें दचांसीज ओफ आर्क आर्क इंटरॉप्ट था राइट अपने के सबसीक्वंट इले करंट जिरो उपर आवे इले आर्क इंटरॉप्शन था थी हुए जह परन्तु पर्टिक्विलर आपण़े वाद करी के ओईल सगिट ब्रेकर मां तो ओईल सगिट ब्रेकर मां राइट के चांसीज गना बदा ही परनतु घंट जा एट जगिए एक एरब्लास्ट सरकिट ब्रेकर नहीं वाद कि रहें एगिकर एबी शी बीदस तो इंटर वेनेवर करन्ट गोइंग थ्रू दव जीरो तो एनी ए वस्तू डिक्रिस्ट हसा है इन दे केस ओफ ABCB एर ब्लास्ट सर्किट ब्रिकर ओके नेक्स्ट क्वेस्टन 107 मा बात करें इन मिनिमम ओईल सर्किट ब्रिकर दो ओईल इस यूज़ ऑफ खाली ये गिया अब अब केशा कि जा ओईल सर्किट ब्रिकर चे या नहीं वाच़ चे परन्ट तो यह उइन अंदर ओईल नू जे वॉल्यूम जे ऊचू जे लगे ओच्छा मां ओच्छू ओईल एन अंदर होए तो ये ओईल नूँ उप्योग सेना माटे होए अब सर्किट ब्रिकर चे मित् परन्तु जो main purpose of the circuit breaker पूछाए तो, sorry, main purpose of the oil oil पूछाए in the oil circuit breaker तो always याद राखे चो quinching arc आपने जो ही किया वन जिरो फोर मा के main purpose पूछाए oil नो in the oil circuit breaker तो सुआव से quinching the arc परन्तु अहां एम बात करे लिए हो है के circuit breaker नहीं अंदर जे oil चे ऊचुछाए वोल्यूम मा गणू ऊचुछाए तो ये oil नो सेना माटे आपने उप्योग करे लो असा है तो क्विंचिंग आ आर्क आ जावे जिवी आर्क ने क्विंचिंग करे ये तले circuit जे होए ये आपड़ी ब्रेक थावा नी चे राइट परन्तु ये इन्नो एक वेस्टन मा ओप्शन आपने क्विंचिंग आर्क आपे लो नथी ओके तो येना माटे याद राखी चुछू ये आपनने टाइम पूछों चे के एक चारचो के विनी एक सिस्टम से एमाँ जो एरब्लास्ट के ब्रेकर में डिजाइन करे ने कनेक्ट करे लू हो है तो ये सकीट ब्रेकर कोईपन प्रकान दो फोल्ट था है तो किटला सेकंड मां ओपरेट था से तो अल्वेस याद रा तो 200 kv नी सिस्टम मां 109 मां बात करिया था। दमीडियूम शॉरी दमीनिमम उइल स्विकित भीकर है प्याले स्वालियूम अफ वोईल भीकोज खाली जेगे ओकें यह वात करी छेकें जे ओइल स्कीट व्रेकर जहां आपने मिनिमम वोइल सब्सक्रेकर होई, आपने की दूख के ओएलो जे वॉल्यूमस है ये ओच हुआ जोए, आपने वुप्यों, फक्तने फक्तस आना माथे करिया सर्कीट ब्रेकिंग मेइद्वेन तरिकें तरिकें material के यूस करेथे ना वैंतलब्चों के insulation माट आपटे यहनों यूस करो चे ना कुलिंग माटे यूस करो चे तो ना तो गीशिश्ग मालब्चों के लिए प्रोवाइड करीकशों तो ये अल्लग थी आपने इंसुलेसिंग इंसुलेशन प्रोवाइद करी चुछू इल्यां यहां ऑप्सेन नमज्भाइद करियों कि solly इंसुलेशन इज प्रोवाइद 않았 gracious कि 설। इंसुलेशन दौतक्स ठोम दरी अर्थ रायँ 7 descrição अलग थी प्रोवाइदely तरह लूग चे ऑईल लो उपयो गई यहां इंसुलेटिंग मट्रियल तरीके नहीं परन्तु सर्कीट ब्रेकिंग डिवाइस तरीके थायलो चे शर्कीट ब्रेकिंग मट्रियल तरीके थायलो चे ख्वैस्चन नंबर 1110 माज हुए 110 माज हुए आर यूजल इन ऐर ब्लास्ट सर्कीट ब्रेकर मस्त बी खाली जागया अवे एर ब्लास्ट सर्कीट ब्रेकर माज यह एर यह लिए हवा जे हुए अनि अंदर धूड कच्रो रचकर अबदू नहां हुजए तो यह नहीं क्या हुए बी फ्री फ्रॉम मोइस्चर इला कि जी हव वाइल यूजिंग एर ब्लास्ट सर्कीट ब्रेकर करन्ट चॉपिंग इज फिनोमिनन ओफन अब्जर्वड वेन खाली जागया यह लाकि आपने मानी लोग के एर ब्लास्ट सर्कीट ब्रेकर आपने यूज करिया जै तो हमां एक प्रॉब्लम आओ है जैना एक नामे उलख इंवर पर स्वीच ओफ होए एक कंडिशन मां करन्ट चॉपिंग नी प्रॉब्लम आपने जोवा मर्ती होए जैना के जैकर नथे चॉप था चालू बंदे हो था जैसे बराव कई कंडिशन बाग जैरे ट्रांस्पोर्मर और ट्रांस्पोर्मर ओन नो लोड इज स्वीच ओ ब्राव तो एरब्लास्ट सर्किट ब्रेकर त्यारे करन्ट चॉपिंग नी प्रॉब्लम्स मां हस है एलाए के ए प्रॉब्लम्स एमां थता हुए जे अर्ट्रांस्पोमर और नो लोड इज स्विच ओफ ओके क्वेस्टन नमबर 112 एलाए के 112 मां जोई है इन एरब्लास्ट सर्किट ब्रेकर रेजिस्टन्स स्विचिंग इज यूज़ टू खाले जागिया ओके तो वह अल्वेज याद राखिया है यहां पुछियों रेजिस्टन्स स्विचिंग नों मतलब सु एनो उप्योग उल्वेज याद राखिया है डेम आउट फास्ट्र एन्ट ब्राव डेम आउट फास्ट्र ट्रेंजियंट इलेके जह समय गालों लाखतौ हो है जह यह समय गाणानां उचु करूआ नों काम कोन कर रेजिस्टन स्विचिंग अल्यके डैम्प आउट द फास्ट ट्रन्जिय एक्सलेंट हीट ट्रांसफर प्रोपर्टीज बिकॉज ऑवाग क्वेस्टन्स हावें तो 99 परसंट जी लखेंचे नो बोथ ए और एंड सी ये प्रकारना जवाब होता हुआ जहें तो पन एक वार बनने ऑप्शन वांची ने कन्फोर्म फरजीयात पने करी लिया हुँ राइ क्यांके एक्जामिनर एवाज क्वेस्टन सिलेक्ट करचे के जैमा थोड़ गणू अपवादस है आउँ लखेलू है छता पन एक लोग एपन जवाब आवी सके जहें तो एक वार चौकसाई पुरवक वाची लाओ ओके आपने वाची है ये सुकितू आपने के SF6 गैस छे एक्सलेंट हीट ट्रांसफर इंग नी प्रॉपटी इस दरावेचे केम तो नंबर ए ओप्शन वाची है तो एमा लखेलू ज़े के लो गैसियस विस्कोसिटी राइट लो गैसियस विस्कोसिटी आने सीमा लखेलू ज़े हाई मॉलेक्यूलर वेट तो बनने ओप्शन गर्मी जे एक गरम लोखन नो सड़ियो होगाई तो एनू टेंपर ज़े हवा माम्मू किया तो यह सुथ है के हवा मा कोता नी गर्मी छोड़े लेके हीट क्या सुखरे ट्रांसपर गरे तो कई-कई कंडिशन मा हीट जडबती ट्रांसपर था तो एक कंडिशन के यह तो लो क्वेशन नंबर 114 मा वाद करे सिक्स सर्किट ब्रेकर है व एडवानटेजी आप खाली जागा तो यह बदे बदा एडवानटेजी आँ च्छे ओके अहीं एसफ शाने ABCB एरब्लास सर्किट ब्रेकर नी जो तफावत नी वाद करे ना तो एक ए तफावत कही चाहाई करण क्रपइंग प्रोपींग प्राप्वल्दम ककी आशेहिं साथागर प्रॉप्रकावारम्ट सीटवफन सखब्समणी son तो जाओ действительно नहीज वरीमच रिड्यूजड एल्लेट्रिकल क्लेरंस्वन्न मर Dop!!! रिडूजड नवीस्टर व्र सुचल मरन सब्सक्राइब करना एडवांटेजिस चेह ओके क्वेस्टन नूम्ब वन वन फाइव एक सुन पंदर माँवाद करिया एश्चिक्स सर्किट ब्रिकर है वो ड्रोबेक और अफ काली गया तो जवाब माँसे एंड बी बोथ रैट अवे जो यह ना कि ड्रोबेक लिए सेकंड क प्रोब्लम का है हो कि सिलिंग प्रोब्लम ओफ गैस सेकंड वन सुच है कि इंग्रेस ओफ मोईस्चर इन्द जी एस सिस्टम इस डेंजरस एलागे जो भूल्थी पने मां मोईस्चर एड़ था है तो एक गटना भयान खोई शेगे जिसल्फर फ्लोराइड मां ये बस तो न इंपोर्टन कई शेका है करना के चारे चारों अप्शन साचा जे अमाथ एक पर्टिक्यूलर सोद्वान हों छे एना माटे क्वेस्टन माचे थे सिंगल इंपोर्टन प्रोपर्टी शुग दू के साउथी मुख्य गुण धर्म डेट मेक्स एसेफ सिक्स वेरी सर्कीट ब्रेकिंग इस खाली जागिया एसेफ सिक्सर सर्कीट ब्रेकिंग कंडिशन मा वापर वह जोई है यू आपड़े कैता होई है यह केम यह वी तो एना माँ सू प्रोपर्टी जे तो अल्वेज याद राखे लिए सर्कीट ने ब्रेक करवा माटे एना माँ हाइली नेगेटिव हो जोई है एनी करेक्टरिस्टिक्स हो जोई है यह हाईली इलेक्ट्रो नेगेटिक नेगेटिव हो जोई है एनी प्रोपर्टी जे फॉर्द शर्कीट ब्रेकिंग ब्राव फॉर्द शर्कीट ब्रेकिंग ब्राव फॉर्द शर्कीट ब्रेकिंग ओ आपने प प्रॉपर्टी फूह आधी। इनव प्रॉपर्टी है अमुक्ट इस्ट फॉपर्टी प्रॉपर्टी कि तो इलेक्ट्रो नेगेटीव मकेर्यल तो स Hautसीफ लिए अगलर्णीन नेगेटीव। तो यहनों मतलब निच बीजा बाधासुथ है एना माटे साचा ओप्शन्स थाया नंबर बन की है कि SF6 is a non-toxic and non-inflammable राइट question option C होई है SF6 has a density five times that of air at 20 degree centigrade तो आमाथ ही पने केमची क्यों पुछी चके कि SF6 नी density छे यह air करता किटला गणी होई छे at the temperature of 20 degree तो किला गणी होई पांच गणी ऑप्शन नंबर डी वांच है SF6 is about 100 times more effective than the air in arc extension तो आपनों पुछी चे के के भी air arc extension माँ air करता किटला गणी होधारे effective circuit breaker छे SF6 तो यहाद रक्षिच चों गणी होधारे effective है compare to the air in arc extension okay question number 118 188 माँ बात करिये during arc extension SF6 gas gates खाली जीगया okay यह always याद राखिये कि ज्यारे arc extension नी process होए त्यारे SF6 gas अशा है ब्या भाग माँ अचा से ना जैना आपने ओड़े उलक्षू SF4 and SF2 question number 119 माँ SF6 gas is transported in खाली जीगया SF6 gas नी के विरते आपड़े एक जीगे थी बिजी जीगे मुखली शू तु इन दे सिलिंडर इन दे लिक्वीड फॉर्म इले जाम आपड़े गास ना बातला आवता होए छे राइट LPG जैना आपड़े गैस कहता हुए लिक्वीफाइड पेट्रोलियम गैसीस तो यह अब एज रीते सेम कंडिशन माँ SF6 gas ने बातला आवा भरी ने आपड़े ट्रांसपर करीशू ट्रांसपोर्टेशन करीशू question number 120 माँ the current chopping tendency is minimized by SF6 gas at relatively खाली जीगया आपने के तो कि भी SF6 gas मा current chopping problem ओच हो है चे राइट यह minimize करी चेकाई चे with the use of SF6 gas केवी रीते तो SF6 gas केवी रीते घटा लिए SF6 gas current chopping ने केवी रीते घटा लिछे के तो यह वस तो याद राख राख चीछू एक प्रेसर ने भी जो विस्कोसिटी पर कौन वदा रहा है और कौन ओच हो है तो अल्वेज यह वस तो याद राख लिए कि प्रेसर के वह उस है लो अन्य विस्कोसिटी यह लिए कि स्निक दिता पन के विस्कोसिटी बनने जो ओच हो है तो करंड चॉपिंग एस एप सिंस्क्समा उचू था यह प्रेसर अन्य विस्कोसिटी ओच हुआ है त्यारे ओके क्वेस्ट नमबर 121 तो लिमिट करांट चॉपिंग इन दवेक्यूम सब्रेकर इले सू कहें कि वेक्यूम सब्रेकर से हमां करंट चॉपिंग नमारे लिमिट कर हो जे तो the contact material employed should have the property of खाली जे गए तो जे हुँ contact material use करूँ any properties हुआ से conductivity हुआ से वेपर प्रेसर हुआ से तो always याद राखी लिए कैने conductivity ओछी हुआ भी जो यह ब्राव जो conductivity वदा रहे हुआ है तो current chopping वदा रहे था है इसलिए इसलिए कर्णट्ट्टीवीटी के की व्याद को यह हुआ जी है जी है अधार है पोटिकुलर आपने आगर क्वेस्टन जो ही 120 आम सेब सिक्स गैस नी वा ताती इन थे सब्सकीट ब्रेकर पर नतुन हम से नीव मत करी आपणे वैक्यूम सर्किट ब्रेकर ऑच नी राइक यह वेपर प्रेसर आपणे अचैना परेसर अचलwn परेसर बंदे के ऒर आखिए तो लेक्टियु बाद करे घर्मल प्रोटेक्षान स्वीच्छ प्रोईड़ प्रोटेक्षान अगेंस्ट खाली जय है 30 माइं थर्मल प्रोटेक्षान स्वीच हो यूज करूअ तो ये शेना अगेंस्ट मा हुआ है कि शेना सामिमने प्रोटेक्षैन आप रक्षन आप तो याद राखिशू, जे स्वीच अशा है, थर्मल प्रोटेक्शन स्वीच, ये ओर लोड नी कंडिशन मा, आपनने प्रोटेक्शन आपसे है, ओके, थर्मल प्रोटेक्शन स्वीच, कही कंडिशन मा, आपनने प्रोटेक्शन आपसे है, तो याद राखि लिए है, ओर लोड पर रिमोट ब्रेकर मस्ट बीक्वीपडवित खाले जी गया फॉर रिमोट ऑपरेशन लेकर आटोमेटिकली ए ट्रिपिंग था यह ना माथे सब्सक्राइब कर मां सू जूड़ू पड़े आपने तो अल्वेज याद राखिए संट ट्रीप मोस्ट इम्पोर्टन याद संट मां ट्रिपिंग सब्सक्राइब करेली क्वेस्ट नंबर 124 मोस्ट इम्पोर्टन अन्य प्रेक्टीकली देखी सब्सक्राइब गटना विच आप दो फॉलोइंग सब्सक्राइब इस जन्रली यूजड इंद रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन रेलवे ने इस जोगे आगल तो यहां एज वस्तु तो ने ट्रिफ थाथा कितलो समय लागे लों पचास मिली सेखने जितलो राइट अन्य वस्तु याद राखी शुके रेलवे नूँ इलेक्ट्रिफिकेशन करवानु छे तो उनका यू सर्किट ब्रेकर एप्लाइ करीज तो आल्वे याद राखिये एबीसीबी एर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर ओके आज ना लेक्ट्र नू लास्ट क्वेस्ट्टन क्वेस्टन नमबर 125 वाट इस दो प्रिफोर्ड टाइब अब सर्किट ब्रेकर तो बी इंस्टोल्ड इन एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज एसी सिस्टम एलेके सब्द लागे न तो सर्किट ब्रेकर पण एक्स्ट्रा एलेके थोड़ूक मॉगूल आउब बड़े तो याद राखिये के एसेप सिक्स सर्किट ब्रेकर ओके मित्रों आब जो अवे नेक्स्ट लेक्चर मां मली शूँ थैंक्यू वेरी मच्छ